नमस्कार दोस्तों, Apni Post में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको डेरा सच्चा सौदा के गुरमीत राम रहीम की रहस्यमयी दुनिया में लेकर जा रहे हैं। आज हम आपको बताएंगे कि उनके पास कितना पैसा है। आपको बता दें कि करोड़ों रुपए की आय है इस डेरे की। 2012-13 में 60 करोड़ सालाना से ज़्यादा थी इस आश्रम की कमाई। 2012 से 13 की अपेक्षा दुगने से ज़्यादा हो चुकी है डेरा सच्चा सौदा की आमदनी। हिसार के निवासी रमेश वर्मा ने आयकर विभाग से आरटीआई में जाना था कि डेरा सच्चा सौदा की आमदनी कितनी है। आयकर विभाग की सूचना के अनुसार वर्ष 2010-11 में डेरा सच्चा सौदा की वार्षिक आय उनतीस करोड़ अट्ठारह लाख अड़सठ हज़ार एक सौ सत्रह रुपये थी, यानी प्रतिदिन निन्यानवे हज़ार छः सौ अड़तीस रुपये। वित्तीय वर्ष 2011-12 में यह आय 60% की दर से बढ़ गई और आय पहुंच गई करीबन छियालीस करोड़ पिचहत्तर लाख इक्यावन हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये, यानी पिछले वर्ष से सत्रह करोड़ छप्पन लाख तिरासी हज़ार एक सौ इकहत्तर रुपये ज़्यादा। डेरा सच्चा सौदा ने 2012-13 में अपनी आय 28.4% सालाना की दर से बढ़ोतरी की और आय बढ़कर साठ करोड़ तीन लाख चौंसठ हज़ार एक सौ चार रुपये हो गई, यानी सोलह लाख चौवालीस हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपये प्रतिदिन। इनका साम्राज्य अमेरिका, कनाडा, इंग्लैंड से लेकर ऑस्ट्रेलिया, यूएई तक फैला हुआ है। डेरे का दावा है कि दुनिया भर में उनके करीब 5 करोड़ और हरियाणा में 25 लाख अनुयायी हैं। बाबा राम रहीम के पास हरियाणा के सिरसा में करीब 700 एकड़ कृषि योग्य भूमि है। उनका राजस्थान के श्री गंगानगर में 175 बेड का अस्पताल भी है। डेरा सच्चा सौदा की ज़मीन और जायदाद का रखरखाव एक ट्रस्ट के जरिए किया जाता है, जिसके मुखिया खुद राम रहीम हैं। बाबा के पास कई मॉडिफाइड गाड़ियां हैं। इन कारों को वो खुद डिज़ाइन करवाते हैं। अक्सर डेरे के कार्यक्रमों में इन गाड़ियों को प्रदर्शित किया जाता है। उनकी सुरक्षा में लग्जरी गाड़ियों का काफिला चलता है। काले शीशे और काले रंग की एक जैसी गाड़ियों का एक काफिला बाबा के साथ हमेशा चलता है। वे जब भी कहीं रुकते हैं तो इन गाड़ियों को टेंट से ढक दिया जाता है और बाबा खुद ऑन स्पॉट तय करते हैं कि वह कौन सी गाड़ी में बैठेंगे। उनके बैठने के बाद ही टेंट को हटाया जाता है। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारी प्रेरणा बढ़ाता है। धन्यवाद।